हेलो एवरीवन, वेलकम टू माई चैनल आज की वीडियो में हम ये सिंपल से येरिंग बनाएंगे बहुत ही सिंपल है इसके लिए ये मैंने धागा लिया है एट नंबर का धागा है 0.55 mm का क्रोचे ठूक है केरिंग बेस, श्टॉपर, श्टार्च सबसे पहले एक रिंग बना लेंगे वन चैन लेंगे रिंग में सिंगल क्रोचे बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, एड, नाइन, नाइन सिंगल क्रोचे लिए हैं आप इसको छोटा बनाना चाहें तो आप 7 भी ले सकते हैं फर्स्ट वाली इस्टिच में सिलिप इस्टिच लेंगे यह देखिए फर्स्ट इस्टिच में सिलिप इस्टिच ले लेंगे चैन मनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 चैन लेंगे फर्स्ट चैन को इस्किप करके सेकिंड में सिलिप इस्टिच लेंगे फर्ड चैन में आफ डवल क्रूशे लेंगे फॉर्थ में डवल क्रूशे लेंगे फिफ्थ चैन में फिट से एक डवल क्रूशे लेंगे शिक्स चेन में हाफ डवल क्रोशे बना लेंगे सेवन में हाफ डवल क्रोशे लेंगे यह देखे जिसमें लिया है उसे नेक्स्ट वाले स्टिच में सिलिप इस्टिच ले लेंगे इस तरह से हमारी एक पैटल कम्पलीट हो गई है फिर से चैन मनाएंगे सेवन चैन लेंगे फर्स्ट वाली छोड़के सेकिंड में सिलिप इस्टिच ले लेंगे थर्ड में हाफ डवल क्रोशेर फोर्थ में डवल क्रोशेर फिफ्थ में डवल क्रोशेर शिक्स में हाफ डवल क्रोशेर सेवन में हाफ डवल क्रोशेर सेकिंड इस्टिच में नेक्स्ट इस्टिच में सिलिप इस्टिच ले लेंगे इस तरह से पैटल बना लेंगे इस पूरे सरकल में नाइन पैटल बनेंगे यह देखे इस तरह से यह मैंने नाइन पैटल कंपलीट कर ली हैं फर्स्ट वाली स्टिच में सिलिप इस्टिच ले लेंगे धागे को कट कर लेंगे इस तरह से यह एक लेयर कंपलीट हो गई है इसी तरह से एक लेयर और बना लेंगे यह देखे मैंने पहली बनाई थी अब यह सरकल बनाएंगे सबसे पहले रिंग बना लेंगे वन चैन लेंगे रिंग में सिंगल क्रोशे बना लेंगे वन टू थ्री फोर फाइव सिंगल क्रोशे लेनी है फर्स्ट वाले इस्टिच में सिलिप इस्टिच लेंगे वन चैन लेंगे सेम इस्टिच में फिर से सिंगल क्रोशे लेंगे एक सिंगल क्रोशे और लेंगे नेक्स्ट इस्टिच में सिंगल क्रोशे लेंगे वन सिंगल क्रोशे और लेंगे इसी तरह से सभी इस्टिच में टू टू सिंगल क्रोशे लेनी है टोटल 12 सिंगल क्रोशे बना लेंगे फर्स्ट इस्टिच में सिलिप इस्टिच लगा लेंगे यह देखे यह सर्कल कंप्लीट है धागी को कट कर लेंगे धागी को अच्छे से टाइट कर लेंगे फर्स्ट लेयर है धागी को बैक साइड में थोड़ा सच छोड़के धागी को गिलू से अच्छे से चिपका लेंगे इसी तरह से सैगंड लेयर भी कंप्लीट कर लेंगे अब श्टार्च लगाएंगे यह लिक्विड श्टार्च है बरावर मात्रा में इसमें पानी मिलाया हुआ है इसको बैक साइड पर अच्छे से लगा लेंगे इसकी किनारों पर भी अच्छे से लगा लेना है सैकंड लेयर पर भी लगा लेंगे यह हलका सा ड्राई हो गया है अब इसकी पत्तियों को सेब देंगे अच्छे से हातों से इस तरह से पत्तियों को सीधा कर लेंगे सैकंड लेयर को भी इसी तरह से सेब देंगे अभी इरिंग बेस लेंगे एक लेयर लेके इसके सेंटर में इसको लगा लेंगे इसके नीचे थोड़ा सा गलू लगा लेंगे सेंटर में अच्छे से गलू लगाएंगे और सैकंड लेयर को इसके उपर लगाएंगे इस तरह से लगाएंगे कि टू पैटल के बीच में सैकंड लेयर की पैटल आए इस तरह से सरकल पे गलू लगाएंगे सेंटर में गलू लगा लेंगे अच्छे से और इसको सेंटर में अच्छे से लगा लेंगे प्रेस करेंगे यह देखिए हमारा यह रिंग बन गया है बहुत ही जल्दी बना है बहुत ही सिंपल है यह देखिए इस तरह से कंप्लीट है यह देखिए